अब हमसे नहीं मिलोगे तो कहानी आगे कैसे बढ़ेगी मेरी जान कॉलिज के ना सही लेकिन कैंटीन के खेटेकर तो हम ही है नाम है हमारा अब सोच रहे होंगे कि हमारा नाम इतना अजीब क्यों है मेनत सिंग होला चलिए इसका कारण भी हम आपको बताए दरसल बात यह है कि आज हम अपनी लाइफ में जो कुछ भी बने उसके पीछे हमारी कड़ी मेहनत इसलिए हमने अपना नाम रख लिया मेनत सिंग और रही बा इसी बीच किसी ने हमसे कहा कि होला जर् 더 गुलाल देना हमें हमारी बहुलित सी पीछकारी पड़ी हम पर कि हमारा नाम हो गया मेना सिंग होला अच्छा बात बताओ अगर तुम होली की जगा लोडी को आया होते तो तो क्या हमारा नाम होता मेना सिंग लॉड बताए तुमको साल है कि हमारे नाम का मसलब क्या होता देंगे कान के नीचे खेच के आजकल के स्टुडेंट्स के द बिगड़े हर कोई हमसे कहता कि माका आज हम अपना मूट खराब नहीं करेंगे क्योंकि आज हमारे प्रिंस्पिल साहिव यानि के अनुराग जोहर की रिटार्मेंट पर कॉलीज रियूनियन रखी गई है और आज तो वह पुराने गैंग वाले भी तो आएंगे हाँ वैसे कॉलीज में बतेरे गैंग थे लेकिन ये गैंग जरा इस्पेशल थे यारों की गैंग दो साल पहले पास आउट हुए ये माक्स में तो नहीं लेकिन हाँ दिलों के राजा थे चलिए आपको भी मुखातिक करवा देते आईए ये हैं पांचों की गैंग और ये हैं जव आई हो तुम मुझे जानता हूँ फोटो की जवाने आई हो ना जी आपकी आखे किते प्यारी हैं आपके बाल किते प्यारे हैं आपके आकून शांदार मेरी करने का मतलब है कि सर से पाउं तक आप कमाल है मैं सिरफ यहां पर अपनी तस्वीर के लिए आई थी और जल्दी निकाल देंगे तो महरवानी मुझे हां जी बताइए कौन सी तस्वीर चाहिए हम यहां पर बड़्दे के मुन्डन के शादी के डिवोर्ट्स के ब्रेक अप के फ्रेंचिप के यहां तक के फेस्बुक प्रोफाइल की भी फोटो कीचते हैं यह मुझे बस व शादी वाली शादी वाला चाहिए आईए तो श्रीफ लाइए आईए आईए पर्फ्यूम अच्छा है आपका कहां से खरीदा अजी यह तो पहला था अभी तो चार चिरांदे और बाकी हैं एक से चालू एक से बढ़कर एक गोली बास और हां गोली गिरी में सबसे बड़े शिकारी थे हमारे आशू महाराज यार यह समझ नहीं आता तुम तुम मेहनत तो इतनी करते हो लेकिन टागेट्स क्यों नहीं अचीव कर पाते तुम्हें पता है तुम्हारी उमर में मैंने टागेट्स के रेकॉर्ड कायम कर दिये थे रेकॉर्ड से जिन्दगी में जो पाना चाहते है वो आसानी से नहीं मिलता या दूसरे शब्दों में कहूं हम पाना ही हो चाहते हैं जिसे पाना असान नहीं होता अभे फिलोसफर क्या बोल रहा हैं सेल्स की भशा बोल सेल्स की मुझे सिर्फ प्राफिट के लेंग्विज समझ आति है सर मैं सिर्फ ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि छोड़े सर ये बताईए इंडिया में सचिन टेंडूलकर कितने एक रजिनी कांथ कितने एक चेम्स बॉंड कितने अरे भाई एक लेकिन इसका सेल्स से क्या तालूँ तालूख है सर तालूख है सचिन टेंडूलकर एक रजिनी कांथ एक जेम्स बॉंड एक वैसे ही आप भी एक हैं सर मिस्टर दिवाकर बाला चंदरन आपका कंपेरिजन किसी और से होई नहीं सकता सर आप तो एसके भी है सर एसके भी सेल्स के बॉंड बॉंड सर जासूसी में जेम्स बॉंड वैसे ही आप सेल्स बॉंड सेल्स बॉंड इसी लिए इसी लिए मेरे जैसे लोग टारगेट तक अचीव नहीं कर पाते हैं और आप जैसे लोग रिकार्ड क्रियेट करतें रे हैं सर इसलिए मैंने डिसाइट्ट किया है अब आप ही मुझे के क्रेंगे क्योंकि आप मेरे फ्क compr आप अबे वह तो अंधा था Chief पहले बोल ना शर्मा शर्मा संस जानते हो ना वहां चले जाना उनका एक सेल्स का असाइन्मेंट है काम करते हैं वह मैं तुम्हारे अकाउंट में आड करवा दूंगा मसके में महार काम में काहिवश्र अब मैं मिलवाता हूं आपको तीसरे से जिसका नाम था गॉलू एक दम गोलमटोल पाउन से सर तक बर बर आये हुए सूरज एकदम मासूम और दिमाग से अवल दर्जे के हरा मी देखो बत्तमीज केने वाली पिता जी का बिजनिस और गोलों नहीं कंबा कभी मन घरा तो आफिस चले वह बरना कोई बात नहीं हैं और हाँ जैसे मूलियों में ये गाजर है वैसे ही कमीनों में भी एक कमीनी मिरमतब लड़की थी काविया चूस्त दुरूस्त और तंदुरूस्त और सबकी माता जी पिता जी कर देने वाली है बिल्कुल जी प्रें मेर्च प्रें आख अगुद आख लेड़ीया ची लेडी सीत है याप खाली कर दीजेए मुझे बैजों अलो मैडम जी मेरे बापा तो नहीं गए ते तुम्हारे गर पे तो फिर हम तुम्हारे भाईया कहां से हो गए आई बड़ी सुनबे चूतिये वाप मेरा जब गया था ना तेरे घर तब तु इस दुनिया में आया था साले अभी उट उट इससे पहले की एक और चब्रेंट मारू तेको अधर कोने में कहते हैं कि लड़कियों के पास या तो ब्रेंट होता है या फेल ब्यूडे लेकिन काविया ब्यूटी विद ब्रेंट थी यह मौतरमा अपनी खुबसूर्ति और दिमाग दोनों का बेहतरीन तरीके से इस्तिमाल करना जानती थी हां वैसे यह चारों जैसे भी थे अपने दिलों के राजा थे और हां एक और था इन साब के दिलों का शहजादा कितने साज दुनिया के मनजर है अब ये खास आँखों में भी ठाके बोल चला मैं अपने राज तुनके भी ना सुनियो ते परवा दिल की फरियाद मैं डूब तर नूर में श्लो मोशन में रंगों से राग में स्लो मोशन में सुरों से साज में स्लो मोशन में अब सरा है कोई जाने जां क्या खुशी है क्यों पहचानू ना ओ दूर लोग से आई है साथ तरंगे लाई है फतरंगी सपने में बुन गया मैं डूब तर नूर में श्लो मोशन में रंगों से राग में स्लो मोशन में सुरों से साज में सो मोशन में क्या कहूं रोमानी है सामा कैसी ये मद होशी जानू ना ओ रूह की परचाई है मोज भी भर आई है कज दे में तेरे ही जुका मैं डूब तेरे नूर में स्लो मोशन में रंगों से राग में स्लो मोशन में त्यूब लाइट सी दुनिया समझे क्या मेरे जजबाद देख संग सजनी को बुड़े कभूतर दिलों दिमाग सुनके भी ना सुनियों रंग रेज दिल की फरियाद मैं डूबा तेरे नूर में चलो मोशन में, रंगों से राग में चलो मोशन में, सुरों से साज में ओए कैंटिन के गजनी यह पकड़ लोग आपकी बातों में तो टाइम का पता ही नहीं चला आप ही ना चलिए आप पार्टी में चलते हैं और उन पांच उसे भी मुलाकात हो जाएगी आईये जब से चैनल जानकिया तब से वाट लग रखिये यह इससे छट कोई सरकारी नवगरी कर लेता अब बागल हो गया क्या सरकारी नवगरी करेगा ना तो तेरे सोशल लाइफ की चैक लेग जाएगी ए काईडिया देता हूं तु ना फेसे बुक पे आजा तुझा जीरू साले गाउवाले कैसा है तू अब ये गाउवाला नारो अब तो ये सहर आगो और मैंने तो ये भी सुनुआ है किसने साधी कलो हमारी शादी हो गई है नाव एम मैरेड मैं ग्राचिलेशन जार इस पर पाटी बनती है अरे बगरा क्या कभी हलाल होने की पाटी देता है क्या अरे शीरू सुन्यार में एक बात सोच रहा था कि शादी के बाद सुहागरात के टाइम आप अपनी बेवी से बातचीत कैसे शु करें या कोई होसी ता हाख को शादी कर लो अपने आप पता लगजाएगा कि बात कौन करता हो चीत कौन करताया बैदित क्यूंक दैक को लू की एक्स वो देख गतेघू देख यक्स के साथ वाई कान है कुछ पहशाना पहशाना लग रहा रह है वह है मंग hop है यही हमन् यह वही है ना जो कॉलेज की टाइम पर बढ़ा राइडर बना बिरता था साले किती लेते थे तुम लोग इसकी मंगू मेरे भाई अगर लाइफ में कुछ बढ़ा बनना है ना तो कुछ ऐसा लिख भाई जिसे पूरी दुनिया पड़े क्यों ऐसा करते हैं अपर किताब में इसे कहते हैं भावियों की भावी सविताब भावी एक बार तो ऐसी काहनी बनते है एक बार देख तो सभी किसी बड़े प्रोड़क्शन आउस के लिए हाँ अच्छों मंगेश ओ मंगेश यह भी अपना गाउवाला ओ इसको अभी इतनी तमीज किया अदत नौई इसको तो ऐसे बुलाना पड़ो है इसकुसमी अधिया यहां तो कमीनों की बाराद भी आई हुई है कमीनों की बाराद तो यही हैं कमी तो सिर्फ धूले की थी वो तुने पूरी कर दी अरे बाबा इतना सीरियस मत हो ऐसे चीरू में बता रहा था कि तू कोई फिल्म श्रम लिख रहा है आँ सही सुना तुम लोगों ने आप लोगों की मुहबत और मा के आशिर्वात से मैं र यह एक रियालिटी बेस स्टोरी है तो अभी तक जो मैंने इसका नाम सोचा है वो है ट्रिप टू भानगड अब तरह गाओं के आसपथ है क्यों को यह जगा अबे ओ मोटे भानगड नहीं पता भानगड भानगड नहीं नहीं पता है यार कैसे इंडियन सो तुम लोग तु यह इसा क्या यह इर फेमेस बानगड में जो हम नहीं चान ते चलो हम बताते है भानगड रजस्थान में एक किला है एंड यज पूस्तू बी अ प्लेस आज लिए नहीं हृँ हॉं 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 फूं उद्वाट पलेस अट अजए हॉं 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 इस इस हुर्च मैं यहां तक कहा जाता है कि कोई वह दिन में जाए तो कोई बात नहीं लेकिन अगर कोई वहां रात करो जायए इसकी वह रनां वाइप कोई जगए होती है तो नहीं देख क्या मालूम था मुझे मुझे मालूम था तुम कमीनों को कभी मेरी बात पर यकिन आएगा नहीं ठीक है एक काम करते हैं तुम लोग अपने गूगल देवता से पूछो भानगड सच है या जूट अभी के अभी दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा ओ फेस्बूक की दुकान देखियो यह भानगड क्या है देख चेक करते हैं अब यह पता लग जाएगा क्या है लेट सर्च फॉर भानगड भानगड क्या यार तुम लोग यहां क्या कर रहे हो बोल साजे तरवार की तुम भी अरे हो देख नहीं रही हो मंगु जी अपनी लिखी हुई फिल्म की कहानी सुना रहे हैं और हम सुना रहे हैं ओई मंगू तूना अपनी स्टोरी अपने पास रख जब तेरी मूवी बनेगे तब हम देख लेंगे लेट्ट पार्टी न गाइस चलो फिर यार हां अब तो जै जी जाएंगे क्योंकि जै अगर शेर है तो प्राची शेरा वांगा तेरी सदावी जै चलो लेट्स गो गाईस चलो यारे चलो घर बेवी चिरू अब तूने हा रहे हैं नहीं है, मैं मंगेश से बहुत दिनों बाद मिला हूं तो मै मैं इसे के साथ रहूंगा और मुझे भानगर में थोड़ा इंट्रेस्ट आरा तो सुन के आता हूं ठीक है चला आजाना भाई तुम लोग चलो भी बहुत जाइन यू और भाई कैसा है सुना मैगदम मस्त तेरे को आज तक समझ माया कि इनका प्रॉब्लम क्या है कुछ नहीं यह दो आज से हैं ले न अर बचाए कुछ दो आजाना भी जाना भाई जाता है तकीला शोट चड़ाके, आईलाइनर ब्लैक लगाके, हाई ही लदी सेंगा लबाके, आजानी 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 आजानी, आजानी, आजानी शोट पडिला लाई जावे, शैप मेरे संपाई जावे, खुरूफ यूरू मेर छम्मक छलो, हाट बीट सर खाई जावे, रात की रानी उलन खटोला, बैट मैन मैं बन मेरी लैला, जब भी देखों दिखे बडोला इश्क में तेरे रुआ मैं दिला प्यारी नी मम्मी से जूट बोलके थोड़ा सा कफर तॉलके गड़ी दा गेट तोलके आजानी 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 कम अझानी सबस्ट करें अजानी ले आजानी कमन लटस पार्टी तुरी है So, मेरे फ्रेंड सवेट कर्रेह उधर Mmm, I know Okay then bye Bye अच्छा सुनो, ताइम से गहर पहुंचाना अच्छा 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 लव यू लव यू तो थेक्या यार यह जिंदेगी साली बस नोट कमाने भी निकल जाएगी नहीं मतलब आमें देख की कुछ ऐसा नहीं हो सकता की यह लाइफ में ऐसी मस्ती रहे और बस बिना मैनत के पैसे आते रहे बिना मैनत के पैसे तहीं है हाँ जिसमें मजे भी आए हाँ हाँ अएडिया क्या सीपी में रात को लाइल रुमाल पेंट कराऊचा हाँ बिजर हाँ कोल पॉलु कोल पॉल् σε कफ़ल िसमें मज़ी इसको कहां मिल्हा मज़ा तो कोई होड लेकर जा चाखू खरमूजe में घरे जह खरमूज़ जाकूबे बहूटा तो कॉन जाय को हाँ दारू पीनिया दारू प bestenään यहां इंपोर्टेंट डिसकेशन चल रहा है और तु अपने इस मोबाइल में गुसा हुआ है तुझे क्या जादू वाले कि टारू कार गए अरे भाई तुम्हें याद है वो मंगो की काने वाला बानगड अरे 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 भाई देख रहा हूं याद बड़ी ना चेकर चेकर परे बादरी आपाई याद बैटरी आपन डेशन नहीं आरे भूल गाए अपना पुराना वाला अट्ट दा। अजयर एजयर आजयर यार पेली बार ऐसा होगा कि हम इसके कमरे में और कुछ साफ सुतरा देखेंगे बढ़ना स्क्रीन पे तो ना सिर्फ नीली नीली चीजे ही देखी हमने हलो क्या त्सिप्पान गड़ ओम माई गॉड़ B.K.P. भारतिये पुरातत्यों सर्वेक्षड भानगड आवश्यक सूचना भानगड की सीमा में सूर्योदय से पहले एबं सूर्यास्त के पश्चात प्रवेश वर्जित हैं गौवर्मेंट का बोर्ड चीक चीक के कह रहा है कि वहां पे संसेट के बाद एंड्री अलाओड नहीं है अपने आसपास ऐसी जगह थी और हमको आइडिया भी नहीं था अरे इंडिया में ऐसी कितने सारी स्टोरी चुपी है जिनके बारे में हमें पता नहीं चलता गाइज मेरे तो अगले हैटे की प्राइम स्टोरी एक दम रेड़ी अगला देख ना अगला देख इस आमिर खान आमिर हान अगला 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 देख पांगर जाके डिया नीज में अगला आगला इंडिया वहाँ तो इस पर निव्ग गड़ी यहाँ पड़ी है अब अब चुछ नहीं विकरेगा तो वह न्यूज में देख अगला अब्ट अब्लों ने जाना इस लोग बात देखता है, मैंने का थारा, इदर दे, क्या, क्या भांगड जाने से डर रहे हैं, आमिर खान, हम इतनी साल बात मिलें, एक ट्रिप तो प्लान करना बनता है, और इससे बेटर क्या हो सकता है, ट्रिप टू भांगड, अरे याई, रिसर्च विसर्च का मुझे पता नहीं, पर एडवेंचर पक्का हो जाएगा, जिसकी हमें सक्सूरत है, यह टेंजन भरी लाइफ से मुक्ती गाईज, यार चलना ही है, तो आगरा चलो, मनाली चलो, शिमला चलो, भाइदिस, भांगर यार, सही है, सही है, काय का मनाली, साले तो हमारे साथ हनीमून पे जा रहे है, अगरा मनाली, खोलो तो सोच, हम एक ऐसी जगा जा रहे है, जहां पहंचो, आइडिया ही नहीं है, कि होने ही क्या वाला है, यार बहां से जिंदा वापस लॉटेंगे, इसकी भी कोई ग्यारंटी नहीं है, अल्टिमेट एडवेंचर होगा, डूड, अल्टिमेट, और वैस कि तेरे को इक रखके यहां पर, नहीं यार मैं ढखकर नहीं हूँ, तुमने खुद नहीं देखा यहां कित्ता है, मैं यहां नहीं जा सकता, I am very sorry, देख बॉस, जाएंगे तो सब साथ जाएंगे, अब तू सीदे सीदे चल रहा है या तुझे घसीट के लगे जाएंगे, कर दो बोल, जाएंगे, जाएंगे, अब तै हो गया है, तो हम देट फाइनल कर लेते हैं, देख कि यहां लिखा है कि यह जगाँ अलवर के पास है, right? तो समझ लो कि यह है हमारा अलवर और यह हमारा इंटली तो पीच में कुछ तीन साड़े तीन घंटे का रास्ता रास्ता बहुत उबल खावने हैं हाँ उबल खावने हैं फ्लाट रास्ते बचाचे साड़े एक दिन में चाहे तो प्रिपमार पी आ सकते हैं बस सुबह जल्दी निक्यानाओं का आप शाम में वापस साउंद्स गुड़ तो लेट्स प्लाइन आज संडे है कल से सब लोग जॉब में चले जाएंगे राइट एक काम करते हैं नेक्स संडे का प्लान करते हैं मैं अपने मिनी कैमरा में एक वीडियो बनाता हूं तु जाके लाइट ओन कर ओके मेरा नाम जय है और मैं अपने चा सब सब कुछ आचनक हो गया मुझे पटा वो जिख़े इतनी इंटरेस्टिंग होगी इंटरस्टिंग权द इसमें पड़ा तुम कहा जाना जाते हो जहां उतों का डेया है तुमने क्ज़ों कि मैं तुम्हारे साथ ऐसी खतर ह nhânज 47 सब नद消ू तक समझो देखो मैंने और तुम आपस आ जाएंगे ना एंड मुझे अच्छा लगेगा कि तुम हमारे साथ चलो मेरा साथ जाना तो दूर मैं तुमें वह जानने ही नहीं नहीं हां तुम्हारे दोस्ट पागल ओंगे तुम्हें मेरे मरे मुझ की कसम जो तुम वह गए तो अब अगर तुम उच्छ वहान गड़ है यह हुई ना बात देखो नहीं रखते हो तुम अपना सारे बाल खराब करके रखे तुमने अपने अपने पता है मैं खुद भी नहीं जाने वाला था पर यह दोस्त इतने कमेने होते है ना बोले कि तू सीधे से चल रहा है तो चल नहीं तो तुझे लेकर जा कि उतम से जाने का भुम हुआ तो कि दुमा उनके के शोजशिए च्यओप बचे है कर दो लुए पापाइनल दिस्टेनेशन देख रहूं अब ही तुम देखो अरहां संडे को मासी के गर में फंक्षन है यह वाहियात कपने नहीं चलेंगे तुम्हारे तुरी शॉपिंग कर लेना पापा संडे को मैं फ्री नहीं हूं क्यों लाल के लिए जंडा पहराएगा तुम्हारे जासे लोग जिंदा वापस नहीं आते पापा से कोई वापस नहीं आता मैं दिखाता हूं तुझे जंडा से कोई वापस नहीं आता उल्टी सीधी पिक्चरें देखके दिमाग खराब कर रखा है बंद कर इसको क्या होग गया मत बूच यार मैं शुरू नजपले यी तीन विके डाउन मतलब मतलब ये कि अगर जे गया तो प्राची ने से छोड़ देना है मोटा गया तो इसके बाप ने सका पिछोड़ा तोड़ देना है और हमारे आश्यू के अनुल सेल्स मीटिंग है संडे को यानि की प्लान पूरा चैंसल और को स्कूब नहीं है मतलब किसक ना हूँ मतलब ये कि संडे का प्लान तो अपना कैंसल है उसका कुछ नहीं हो सकते अब संडे को ना जाकर मंगलवार को चलते हैं बंक मार के यां और इस बार कोई किसी को कुछ नहीं बताएगा ना जाने से पहले और ना आने के बाद बस ट्रिप की ट्रिप, मस्ती की मस्ती, और बाइचांस वहां पे कुछ डिस्कवर कर लिया, तो याद फिर तो न्यूस बन जाएगी, फिर किसने क्या पूछना है हमको, क्यों गए थे, कब गए थे, कहां गए थे, हैं, बहुत से गाइस, हैं, नो, चल ठीक है, हम, अब तो ज जाएंगे, अब तो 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 हाँ, आई लव यू मेरा शोना बाबू अब तो जाएंगे अब तो जाएंगे अब तो जाएंगे राहिया जेना बीसी दिल में धुमासा मैं हूँ खोयासा निकल पड़े हैं तो चाया है इसु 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 लेक्षर के वादा वोड़ी से हम थे हिचकी चाते आडने को उस लड़की को कांटों हम भीताते रात रात भर दोस्तों सं पीते और पिलाते अंचन से मिलाकक सादू तो निक्ये चाया है इसु चाया है इसु जल औल्ए हो गयाद, है दो जो सोजयने, जड़ी, जचाया है, जचाया है, जो, झाया है पहले है, जो, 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 बाया है, जो, जो, जो! आय मिलता हुगा पर तेरी नहीं पर है काई सेवा करो थारी चाय मिलेगी यह क्यों नहीं बिस्कुट भी ट्रीके भी अब ही लाता हूं वो देख डबल इंजिन की बाइक डवल इंजन का है भाई सिंगल ही तो रहा है तेरे जैसे लोगों का ना कुछ नहीं हो सकता देख एक इंजन नीचे लगा है एक इंजन पीछे लगा है तभी तो इतनी तेज दोड़ रही है अच्छा एक बात बताओ तुम लोग भानगड के बारे में क्या जानते हो चल तू रहन दे तू बता आए ओप एक बहुत खूपसर जगह है जहांबे मैं अच्छी फोटोग्राफी सकता हूं बहुत जगह है बहुत होंगे और क्या है बहुत सही यस किया लेकिन वहां भूत नहीं भूत नहीं भूत नहीं रानी रतनावती नाम था उसका रतनावती नाइस नेम नहीं यह कहानी है राजा मादो सिंग की जो पंदरासु सदी में बानगड के महराज थे उनका विवा हुआ था रानी रत्नावती से कहा जाता है कि रत्नावती दुन्या की सबसे खुबसूरत औरत थी रत्नावती के चर्चे सिर्फ भानगड में ही नहीं बलकि सारे राज्यों में फैले थे और उनी खुबसूरती के चर्चों को सुनकी कोई एक तांत्रिक उसकी एक जलब पाने के लिए भान गड़ आ गया जैसे ही तांत्रिक की नजर रतनावती पर पड़ी वो उसके प्यार में डूब गया तांत्रिक का मानना था कि इतनी सुन्दर राणी राजा मादलसिंग के पास नहीं बलकि उसके साथ होनी चाहिए उस दिन से राणी रतनावती को पाने के लिए तांत्रिक ने अपने काले जालु का सहरा है तांत्रिक की बनाएंगे इस साज़िश का राणी रतनावती को पता चल गया और उसने तांत्रिक को सजा देने और ऐसे सभी लोगों को सबक सिखाने के लिए तांत्रिक को सरयाम मौत के घाट उतारने का आदेश दे दिया मरते मरते तांत्रिक ने राणी रतनावती और भानगड को एक श्राप दिया है राणी रतनावती तू मेरे प्यार को नहीं समझ पाई मेरी मृत्यू के पश्चाओत तू भी प्यार को तरसेगी ना तुझे राजा का प्यार मिलेगा और ना ही तेरी प्रजा का और ये ये भानगड के लोग जो मेरी मृत्यू का तमाशा देख रहे हैं मेरी मृत्यू के पश्चाओत कोई नहीं बचेगा सब के सब तबाह हो चाएगे पूरा का पूरा भानगड परबाद हो जाएगा और ये हमादेश देते हैं इसे मौत के घाट उतार दिया जाए तांत्रिक के मरने के कुछ दिन बाद पड़ोसी रज्ज ने भानगड पर युद्ध छेट दिया था और सब के सब मारे गए जैसे पुराने टाइम में जब राजा मर जाते थे तो राणी अपने आपको आग में खूत कर या फिर पानी में डुबा कर मार लेती थी राणी रतनावती ने भी ऐसे बुच्छ ले और कहा जाता है कि तब से लेके आज तक राणी रतनावती और उस तांत्रिक की आत्मा इस किले में कैद है और ये भी कहा जाता है कि रात होते ही कुछ विशेश तितियों पर जैसे मंगलवार, अमास्या या फिर पूर्णे मा, सनिवार को ये किला फिर से पंदरह सु सदी में चला जाता है और अगर गलती से भी इस सदी का कोई आदमी वहाँ पे रुख गया, तो वो जिन्दा नहीं बचता ओ भाई, ओ मेरे चांद, अभी भी तेरी नहीं हुई है राजा, आसपास की जगा भी मेरे को अच्छी लग रही है यहीं से गूम के वापिस चलते हैं, यहीं करते हैं, तुझे कुछ नहीं होगा गोले, भूतों का टेस्ट इतना भी खराब नहीं होता यार या फटी-पडी और तू फेस्बुक पे लगा हुआ है यह देख, फेस्बुक पे एक नई बंगाली लड़की सेट की है, शमिप्ता बैने जी, उसी को फोटोग्रफी की कुछ टिप्स दे रहा हूँ सिंगल है इंगेजड है, थोड़ी से और मैनत, फिर काक्के वो अपनी मतलब यह कि तो दूसरे के प्लॉट में अपनी बिल्डिंग मना रहा है, सही है यार, एक सिंगल लड़की को पठाना है, तो खुद को आपको तीन करोड लड़कों से बहतर सावित करना पड़ेगा, राइट, और वहीं अगर आपको एक एंगेजड लड़की को पठाना है तो खुद को एक लड़के से बहतर सावित करना है, जी यार, ऐसी बाते शोभा देती है, सीरियसली, यार, शोभा नहीं देती, तभी तो शोमिक्तर ट्राई कर रहा है, जी, एक और बात यार, हर किले में आर्केलोजिकल सर्वे ओफ इंडिया का एक ओफिस होता है, यही एक अग्मात रहसा किला है, जहां पर एस आई का उफिस नहीं है, और वो क्यों, अगर मैं गैस करूं तो शायद उन्हें भी भूत का डर लगता हूँ, यार, मुझे ना बहुत जोर की आ रही है, तू आ रहा है, चल मेरे गोले, तुझे सुसू कराता हूँ, अरे आशू, तुम भी जाओ यार, सुसू कराओ, मोटे के लिए थोड़ी सी टीवी बजा दियो, गोलू, रुग जा, आ रहा हूँ, अभी खेत में बार आने वाली है यार, जैसे positive energy होती है, वैसे ही negative energy भी होती है, सही कह रहा है तू, और ये शक्तिया हमारे आज पास हर वक्त गूमती रहती है, हो सकता है, वो इस समय भी हमारी बाते सुन रही है, हा- मैं सुन रही हूँ, हुआ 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 है चलते हैं तो बहुत लेट हो जाएंगे बाद गड़के हाँ चल नहीं तो गुलू यहीं फेल जाएंगा उत गॉलेट चल चल जले एको लुँ अरे यार देख्यों रास्ता आगे का एक सिकनिक सब्सक्राइब जाए काम सामने से अंदर ले आगे से लेलो पीछे से लेलें ऐसा करो में ले लो हुआ मोटी गांड ओम जी चुब बैट अपने ये सड़ेवे जोक नो मेरे सामने ना मारियो इतो ऐसी जगा मारूंगी ना तिरी मातरस जाएगे पोतों को चूतिया साल अरे चोड़ो यार वाइद इस कोला वरी दी अब इसने का दी उसने ली हाई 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 है अरे गोलू ये बोर्ट कुछ जाना पर चाना नहीं लग रहा है कहीं तो देखा इस बोर्ट को यार चला अंदर देखते हैं कहां देखा है साना भारतिये पुरातत्त्तो सर्वेक्ष्ण विभाग अरे ये तो वही बोर्ड है जो इंटरनेट पर देखा था हलो कोई है यहा कि यह नहीं कुछ जो रहा है कोई बात है या श्योर को मचा रखा है आपसे कुछ इनफόर्मेशन चाहिए थी पूछिए क्या बात है हमने सुना है कि ऑन गडे क्हांटेट प्लेस है इसके बारे में गुछ ऑथनिक इनफॉर्मेशन दे सकते हैं आप मुझे फांच साल हो ग कोई किस्सा सुना ये तो केवल अफवाएं हैं कि यहां भूत होते हैं लेकिन अगर ऐसी बात है तो आप बाकी किलो की तरह अपना ओफिस भानगर फॉर्ट के अंदर क्यों नहीं बनाते देखो मेडम जी इसका जवाब तो सीधा है कोई भी ऑफिसर किले में ड्यूटी नहीं हर बार शेर मिलता है तो इसका मतलब यह तो नहीं है कि वह शेर नहीं है वैसे ही अगर मुझे यह भूत दिखाई नहीं देता तो इसका मतलब भी यह नहीं है कि यहां भूत नहीं है यह जगह गलत नहीं है तो सही भी नहीं है याद रखना रात होने के बाद तो आपका साय अभी आपका साथ नहीं देगा थैंक यू सर थैंक यू सर चल चल जाला यह ऐसा ही आपने सर कम शारु कान जादा लग रहा हुआ हुआ है भगवान आपकी रक्षा करें अभी अभी अपने को तो बस दो चीजे चाहिए है एक तो रत्नावती और एक स्टोरी फिर अपने लाइव सटेवास साले प्राची तो समलने रही तुछ से रत्नावती चाहिए हाँ यार वो कौन सी रत्नावती से कम है और ये किले में घुस्ताई है अनुवान जी का मंदर अभी तक तो हमें कोई इंसान नहीं दिखाई दिया है लेकिन आगे देखते हैं कि क्या होता है कि क्या व्यू है और यह हम बकर करते वे आ रहे हैं पूरे भान गड़के किले में तांत्रिक और रत्नावती प्लीज हमें माफ कीजेगा हम एक स्टोरी के तलाश में जो हमें किले में जाके मिलेगी अभी तक हमें कोई निकेडिव इनर्जी मैसूस नहीं हुई है यह बोजिक है जहां पे रात को बाजार लगता है और किला फिर से पंद्रह सु सदी में चला जाते है ऐसा लगा कोई हमारा पिछा कर रहा है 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 हम बहुत चुके हैं ठाण करके पार इस और हम बढ़ रहे हैं किले की ओर औरagon के वह तांतरिक का अड़ा है कांटरिक वहां बेटके वह रतनावाथी को तारता था तर्किला सावाथ आवाथ आपकर बगावाथ करो यार बहुत होगिया अब तेरी अड़ वाथ पर फट्ति ए रिलाक्स कुछ नियोग्त अगार वापस ए अज्य आने वाला एए खिला तौई लेकिन दौर वाजा तो य यह ब्यूटी दिखी का है समीज चलो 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 लत नवती पे गाना सुना तो सुना तो यह मंगलराद की दिवानी थी सदियों पुरानी रानी थी आपने में लावे से लिए तो रोमेंटिक हो गया तो कि जलक दिखला दो रत्नावती जी यह महल का वो इलागा है जहां पर रत्नावती रहती थी कि अब उपर जाके देख रूपने यह का चलते जा रहा है यह दिख अंधिरा जेज जैन मन क्या अड़कुर सागर जेए को किसके अब तुछे डेट लेक ने क्या अवे हमें डर नी लगता भाई जर्नलिस्ट बनने के लिए जिगर चाहिए होता है अर्जिगर जाना पड़ता है बहुत मुश्क्ली खाना है कुछ दिखा गया हलो कोई है यहां पे अरे आशु तुझे कुछ दिखाई दिया गया नहीं यार क्या रतना वती जी कुछ चाय पानी के लिए नहीं पूछेंगी बड़े दूर से आये आपके चाने वाले यार मेरेको तो बहुत गवराट हो रही है यार तुम प्लीज रतना वदी का मजाक उड़ाना बंद करो यार यार तुमे से किसी का ब्राम का यार मिन्याा नेक्राइब लुटका और यार ।बंद कि वन चलो अभी आँ से हाइर और अवाती जी दर्शंदेदी जी अरे मेरी जन्मान कहा है तू आजा बाहर निकल कर दो कर दो अरपल्स जाओ पर्फ कराद vap करें झाल्स कि üzटु र Elder करें वर्द म्य度िन सावियरárias प्राभ किरता हो झाल्स जाल्स अब आगान विंहें जब खबर चपेगी ती भार्वार की दीवानों में पास्नों और से ही दोगे अब ये टागी से पग्वास का तेगा नहीं है यार वानी लेक्या हो कोई गोलू शालो शालो पॉला दला मन बुला रप्तावती को लेकित आई मैं तुछूतिया हूँ शालो आगे लोगे मैं वैंनी पपाई यख़ंतिया हूँ शालो शालो भार चाए जालो आई शूँक करे खोगी मैं चले ही अ갈या जोगे शालो शुआ लेकल तुमसाव पनिल्य Guys, इतिने बड़े फट्टू होना तुम लोग इसको अरे बाबा मुझे कुछ नहीं हुआ मैं तो तुम लोगो टेस्ट कर रही थी क्योंकि वैसे तो तुम लोग बहुत बड़े मन्द बनते हो अब क्या हो गया? है? Solid चुडैल अबे सुझ अबे अरे उठो छेरा क्या देख रही हो मेरा चलो, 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 चलो यार मुझे लगता कोई भूतनी भूतनी नहीं है यहां पर रात में रुकते तो शायद कुछ मिल जाता लेकिन गोलू फैल जाएगा मेरी स्टोरी तो गई यार जादू तुझे कुछ मिला क्या नहीं यार क्या रत्नावती जी हम आपके आपर महमान बन कराएं और आपने ना हमारी कोई खातिर की ना आपके दीदार हुए अच्छली लेकिन रत्नावती जी हमारी तरफ से आपको खुलना इंविटेशन है कभी भी आईये, इनफाक्ट हमारे साथे चलिये, हम खुब खातिर करेंगे आपकी डॉंट वरी आरे रत्नावती जी, खातिर्दारी और स्वागत किसे कहते हैं हम बता देंगे चाय कोफी ना सही, वॉटका ही पिला देंगे वाटका ही पिला देंगे आईये बोलाख़ भण्यों देली कामाल के अक्टर है तुट है क्यों तुझे तो ऑसकर मिलना चाही मेरी माँ अब इसको चुडए वाले रोल बलेगा और फिर उच्छा गॉझा तुट है तुट उच्छा गॉच्छा दुट है टुट है दुट है तुट है कि अट्राइश बादे ने अट्टी कि बढ़ा है तो इस कंबल के नीचे, या दो रतनावतिय है, या फिर तान्त्रेक सालो, मैं फट्टू नहीं हूँ कंबल के बीचे कौन है, अब सबसे पहले मैं ही पता लगा हूँ हूँ जब अरे गुलू संबल के गुलू जासे गुलू, गुलू नहीं गुलू जासे, गुलू गुलू नहीं वे तो ठीक है? याद, वुल्टो का दो बतरी जाल बतरी के अपे जाल कोई पागल आगमी था याद जल जल जलो यार जाल, जलो यार वुलू आगमी था यार नाइ खुलू जोँआज़!! प्लादू रिल्ल में, और अभी में विल्ल मीगा है वो फिल्ल देस्टिनेशन अभी रही है जिसे पांच दोस को एक पर वाफस तू आजाते हैं तो मौतन हो जुँँँँँँँंदू है कर लो, आप कर दो तो, और तूर कोड़ी जैत, अबने वी बूले कि उजए्टाइटरोगा है, लोग। एक यह कि नहीं आरेक्ट मोप्लिसार भूर है, आ हुआ कुस्पर दूह नहीं! यह तो हमारी शाइड आ यह उसरी आ बोहत हो कि शेडि़ा? यहाँ जाए। जाए गाड़ी रो, प्रुटार साली जाए। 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 अमकी ऐष फ्यामिंटर्च का जक है अधिर्ट करने और जकड़्ञ का को अ जिसटे एंगार अभे तु अपना काम छोड़कर यहां बंक मार रहा तेरे काम पर फर्क नहीं पड़ता। तु मेरी टैंशन मतले भाई लोग अपने नीचे लड़के रखते हैं मैंने अपने ऊपर मेनेजर रखा है मेरे लिए ही काम करता है। मैनेजर से काम करवाता है अरे वो क्यों करने लगा तेरा काम कुछ चीजें हमें भी सिखा दे भाई सिंपल है भाई देख शरीर के दो हिस्सों से पैसा कमाया जाता है अबे जैसा तू सोच रहा है वैसा नहीं गंदी देख पहले लोग गर्दन के नीचे वाले हिस्से मतलब हाथ पैरों से मैनत करके पैसा कमाते थे आजकर लोग गर्दन के उपर वाले हिस्से मतलब दिमाग से सोच कर और मूँ से बोल कर पैसा कमाते तो मेरे जो आदरनी ये मेनेजर सहाब है वो एक नंबर के चम्पू और चू आदमी है साले की ज़रा सी तारीफ कर तो वो खुश हो जाता है और उसको ये भी समझ में नहीं आता कि मैं उसकी मैं उसको सेल्स बॉंड के बुलाता हूं बॉंड हाँ तो कॉलेज टाइम में चिललोटों से गदे की तरह काम कराना होता था तो आम उनको बॉंड बॉंड क्या की बुलाता थे वो भी खुश और हम भी खुश ये डस्मिन का है यार चम्पू चू सेल्स बॉंड थैंक यू मिस्टर आशू इतनी सारी उपादियों से मुझे सम्वानित करने के लिए यह तो मेरी शराफट है कि इतना सब कुछ सुनने के बाद भी मैंने आप पर हात नहीं उठाया प्लीद सेंड मेरी इंघ अब रिशेशन 새 इमीजिएटल आम रिली सॉरी सर्थ यू यू उंट मी तू जैंट अब्ही पूस यू यू तुम से बात करने है जिवीटो मिनिट्स मुझे तुम से अभी बात करने है प्राची तुम्हीन कैसे है क्या हो आयार तुम अचानक से यहां पर मैं काम कर रहा हूं ना प्राची कबर्दार जो आज के बाद मुझे फोन किया तो मर गई प्राची थो मारे लिए अरे तुम रोक्यों रही हो यार प्लीज जै बस और नाटक नहीं मैंने मना किया था तुमको कि नहीं जाना बात जाने गए मेले मरे मुझी कसम की कोई वैल्यू नहीं है यार अब सॉरी जै यार नौट मेट पर इच अधर जै नहीं बहुत अचानक से वह प्लैन बना था और यह काव्या ने बस एक्दम से अधिक नहीं पर बाद कर दी इस लड़की ने फिरी हम चाहो उस काव्या के पास अधर पांगल अपने प्यार की भी और अड़ाओ का शन्यू उसके साथ है यार एक बार मेरी पान सुन तो लो मुझे कुछ नहीं सुनना अबर सार एक और लवस का तो अपने मूसे मैं याई अपनी नहस काट लोगी मैं कह रही हू तुमसे कि रिलेशन ओफर पांच मुझे सुनक टाहरा एक। कि रिजी या पो लाग ओ तो, साथ को चुछ का ध्ति है कि से कि रिली और लेद्धा कि रेखता पांगल एक बार एक Ос ओई कि और आ अपनुफर तेरी अखियों के निचे जो अश्क की भुल्दे है वा नहीं तो हो सुनी है वा मैं ही तो हो सुनी है मैं ही तो हो सुनी है पीना की नजरियां लग गई है पियां की नजरियां लगए है पियां की नजरियां लगए है पियां की नजरियां यार चिल करो यार, सीरिसली, इतनी टेंशन लेके क्या होने वाला है, टेंशन है बेंचोद, आज है कल चली जाएगी इसमें, इसे सोच के बैठने से कुछ नहीं होने वाला, अपना मूठ ठीक करो, और स्पेशली तू जै, दीवदास बनके बैठा है, प्राची के चक्कर में यार, वो रूड गई है, तो मान भी जाएगी, यार, हम कुछ सोचते है, कुछ करते हैं ना, इसे पता है, इसकी आहालत देखके न मुझे एक जो क्या दार है, एक बर क्या होता है, एक बनिया अपने कुत्रे के साथ मॉर्निंग बॉक पे जाता है, तो साइड से एक आदमी पे जाता है, तो आपने अपने पर बहुत बड़ी हिरोईन समझती है, के कुछ भी बोल देगी, या लाइफ है, कोई गेम नहीं चलेगा, तुझे पता है, मेरे ब्रेक अप का कारण सिर्फ तू है, हलो, अरे हम लुग तो भानगड का प्रोग्राम कैंसल कर चुके थे ना, तुने ही बनवाया ना दुबारा से, तुझे क्या पता मुझे में क्या बीत रही है, कभी प्याल किया होता ना, तब समझ में आखा, इजय सुनना, अपनी गलिती का बोज इस पर क्यो डालना है, छोटा बच्चा है क्या, अपनी मर्धी से गया था ना तु, तुझे शौक लेता, तु तो साले इतना बड़ा ठर्की है ना, कि अगर कागस में लड़की लिखके लेता हो, तो तु कागस की तरफ हो जाएगा हमाही तरफ में, साले पिछले पांच साल की दोस्ती में, एक लड़की बता दी सिसके चकर में त्रेफोन तकाटाओ, क्या कर रहा है यार कभी किसी के चकर में जाम लगाते हैं तो अब गिसी के चकर में यार पटी सब की पढ़ी इतना ओर्रयक क्यूं कर रहा हूं अगर अगर अगर्षा कर रहा है जवाप एड़ जो बात गलत है और जो सेवह होसे हैं अगर दिन पाट से नज में तु भॉल में गई तर्वस्ती झाण अच्छ अच्छ और दर्वाजगा निकल गुलोज पिरो दुकल मुझे भी शौक निया शौक दिन्हें यहाँ जादू वाँ जादू और और तुम लोग जूती लोग को आटेज्व एफिरो दिमाग में कलो जादू गुलोज प्लीज चल एफ जादू! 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 पूआ, जादू के लिए क्सकारना के शनकारी सक्षाणा क्वां. को जाद, कांगॉ सब्सक्राइक फिस चाड़, चादू फ्रुक्द, उखुपस्रणों, सब्सक्राइक कि अध्र 30 एक Ну Да, यह वहां है, वहाँ है, जाद, तो वानगर जब से वाह गए न है दिमाग की धाई हो रखी एक मिनिट तुम लोग बांगर का से पौच गये और तुम्हें क्या पाता मंगू की कहनी के बारे में और नहीं तुमने मंगू की कहनी सुनी तो वानगर कैसे पहले बात प्रॉड लग रही दी लेकिन जब नेट प तो कुछ हुआ नहीं पर जब से लोटे हैं तब सब की ऐसी की तैसी हो रखी है शिट I can't believe this अब तुझे क्या हुआ अब तुझे क्या हुआ एक बात बताओ या तुम वहाँ पांच लोग थे जोग गए थे हाँ चार लड़की एक लड़की हाँ और जाने से पहले तुम लोग ने कोई फिडियो भी बनाया था क्या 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 रहा है नहीं वह एक और बात बताओ या तुम लोगों के वास से वापेस आने के दस बारा दिन बाद किसी के साथ कुछ नेकिटिब हुआ है क्या मेरी नौकरी गई है इसका ब्रेक अप हुआ है लेकिन तुझे ये सब कैसे पता तू कहना क्या चा रहा है ढंक से बता दिमां की मा बहन मत कर वो यार वो रियूनियन वाले दिन मंगू हमसे मिलने आया था और वो कोई फिल्म लेकरा था तो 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 उस दिन तुम लोग ने उसकी कहानी नहीं सही कह रहा हूं यार प्रसंत सही आज स्वेर मुझे मंगू की कही हुई एक बात याद रहे और तुम लोग के साथ जो हो रहा है उसके काहनी में यही था पांचों दोस्त अमावस्या के दिन बिना किसी को बताए भानगर जाने का डिसाइट करते हैं और इस बात से बिलकुल बेख़बर कि वो शक्ति वो ताकत खुद उन्हें अपनी तरफ कही चलिए उसके बाद वो लोग वहां जाने के निकलते हैं लेकिन जाने से पहले वो एक वीडियो बना कर खुद को कैमरे में भी कैद कर लेते हैं अब वहां उन्हें कोई भूत भूत तो मिलता नहीं और ये लोग सोचते हैं कि दुनिया में भूत जैसी कोई चीज होती ही नहीं लेकिन उनके लोटने के करीब 10-12 दिन के बाद उनकी जिंदगी में सब कुछ बदलना शुरू हो जाते हैं उनको तो कुछ पता नहीं लेकिन वो रत्नावती वो भानगड की महरानी इनके पीछे-पीछे इनकी दुनिया में चली आती है परिणाम स्वरूप एक की जॉब चली जाती है एक कब रेक अप हो जाता है आपसमें जगडे होते हैं और हां एक का तो एकसिडेंट में फैक्चर भी हो जाता है अबे, क्या बक्वास कर रहे है तू? बक्वास कर रहे है ये! इसके पहले बात ही गलत है! हम कौन सा वहाँ अमावस्या के दिन गए थे? हम किस डेट को गए थे? एक सिकेंड उननिस तारिक थी ट्यूस्डे था उननिस? हिंदी के लेंडर के इसाब से अमावस्या हो सकती उस गाइज, ही इस राइट! ये देखो, हमावस्या थी यार उस दिन! ये सब तो ठीक है! ये तो एक कोइंसिदेंस भी तो हो सकता है! उसके मताबिक किसी का फ्रेक्चर भी होना था ना! देख, चारो एकदम सही सलामत खड़े है! तू हड़ी तूटने की बात कर रहा था ना! सब सही तो है! मैं तो सिर्फ बता रहो यार! हलो! वाट? शिट! क्या होगा? हाँ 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 हम अभी आरे हैं जी! क्या होगा? ये इस चादू का एक्सिडेंट होगा ये शैर उसका हाथ पाक्चर होगी शिट यार! मंगू की कहाने में और आगी क्या था? अरे बोल क्या था? इस क्या के मुझे नहीं पता क्या था वो मंगू ने कहा था कि वागे क्लाइमेस लिख रहा है सालो! बोला था ना? बोला था ना? ये सब फाइनल डेस्टिनेशन जैसा हो रहा है इसलो अरे कोिए ने मचेगा सब आरेगे सब आरेगे घुलू, घुलू, अरे दुशा.. तुहाज भूलू, तुने बोलो किसी को बताके जाले की जरूरवत नहीं है एक जानों था दूलू नहीं पताया घुलू, घुलु, अब क्या बोलु का? पर वाकियों मैं दिख्वादी देर को फो तॉनले गुड़ को अचाले क्या अच्छों इतरे लड़ते तुम्हे भाट्चाओ आप एक्षडी टॉइड़ उदर जलो यार काईस अचा अचाँ लूटे कर बेन गरसे नेरे कर में मुझे कोई नहीं चाहिए हाथ जा रहे हैं जाओ चलो यहांसे लेच्गो गाइस जा इतने दिस तुम लोग के बिना मजारे हैं बार भी किजार सकता हूँ जस गो कुछ समझने हा यार इसा लगा किसी ने बाइक को पीछे से पकड़ के खीच लिया आइवस एवस हेलपलेस चल कोई नहीं यार शुकर है तुझे ज्यादा चोटनी यही मुझे पता ही नहीं था कि कि बात इतनी बढ़ जाएगी यार क्या यार यार मुझे नहीं लगता मंगू यह नंबर यूस कर रहा होगा क्या हो गया कब से सुच ओफ आ रहा है तो हम मारे पास सिर्फ एकी तरीका बचता है कि किसी ना किसी तरीके से मंगू का आड्रेस कॉलेज से निकालते हैं और उसे फिर भाई पकड़ते हैं हां यार लेट्स को अचलो चलो चलते हैं अबे गोलू के पापा है हलो उंकल सुनो मुझे पंद्रा मिनिट में सब लोग मेरे घर में चाहिए इस दा क्लियर दू यूजाए जी अंकल बाहन कड़के बारे में अर्जिन बात करनी है जी हां जी हां जी हां ओके कोलू ने अंगल अंटी को सब बता दिया है अभी या चलो यार अब मों बुला रहे हैं चलो कर दो कर दो रहे हैं यहां का वातावरन अब शुद हो चुका है अब हमें कोई विप्री ताकत परिशान नहीं करेगी अब हम बात कर सकते हैं मेरे बेटे को कुछ होगा तो नहीं न आप बिल्कुल चिंता ना करें आपका बेटा सुरक्षित रहेगा अगर वो वहीं मानेगा जो मैं कहूँ तो तुम हो वो लोग जो भांगर गए थे क्या जानते हो तुम भांगर के बारे में तांत्रिक, रत्नावती, माधो सिंग्ग या ये कि जो भी वहां रुपता है जिन्दा नहीं बचता यहीं न भांगर काले जादू का गड़ है कैसा पॉसिबल है कि जो कहानी में लिखा है वहीं उनकी जिन्दिगी में भी हो रहा है हाँ पॉसिबल है मैं बताती हूँ हुआ कुछ ऐसा है कि भांगर की काली शक्तियों का शिकार हुआ वो लड़का जिसने ये कहानी लिखी पर जब पाटी की रात जैसे आप लोगों ने बताया आपने उस जगे और उस जगे से जुड़ेवे लोगों का मजा को लाई तो आप खुद बखुद इस कहानी का हिस्सा बनते गए आप सोच रहे थे कि भांगर जाने का प्लान आप बना रहे थे लेकिन असलियत में वो ताकत थी जो आपको अपने पास खीच रहे थी ये क्या बखवास है काला जादू जैसी कोई चीज नहीं होती कल सुबह हम मंगू से मिलके दूद का दूद और पानी का पानी कर देंगे और सब क्लियर हो जाएगा और हम सब ऐसी स्टूपिडिटी में कोई वरोसा नहीं करते प्लीज हम जा रहे हैं मैं तुम्हारा इस तरह का व्यवहार समझ सकती है तुम्हारी उमर ही ऐसी है ये सब तुम्हें अभी समझ में नहीं आ रहा होगा पर देखना तुम्हारे जीवन में आए इन परिशानियों का निवारन करने के लिए तुम्हें मेरे शरण में आना ही पड़ेगा ओ मैडम जी शान्त हो जाओ हम नहीं आने वाले किसी कि शरण में बेटे तुम लोग तो भांगर भी नहीं जाने वाले थे पर पहुँच गए न ऐसे ही तुम मेरे पास भी आओगे लटब हमने कहा नाम ये सब नहीं मानते जै मुझे फ्लीज घर छुड़ दो और अंगल अगर आपको लगता है कि इस पूजा से हमारा भला हो सकता है तो आप प्लीज कीजी हम आपका इसमें साथ नहीं दे सकते हैं सौरी चल काव्या विनाश काले विपरीत बुधी मैं तो यही चाहूंगी कि मेरा ईश्वर तुम्हारी रक्षा करे और तुम्हे मेरी जुरूरत ना पड़ा पर अफसोस दोता वही है जो किस्मत में लिख दिया तुम लोग आ रहे हो कि नहीं जैद तुम चलो मैं गोलू के साथ रुखता हूँ जादू हाँ मैं आता हूँ तो बताइए अब करना क्या होगा ठीक एक दिन बाद मंगल की रात हम एक आगोरी पूजा करेंगे जिसे कि तुम्हारे बेटे के सारे ग्रहें शांत हो जाएगे ये मंगल रात तेरे सारे कश्ट दूर कर देंगे देखिए इसके लिए आपको एक एप्रिकेशन देनी होगी कि आपको मंगल इसके डिटेल क्यों चाहिए फिर वो अप्लिकेशन प्रिंसिपल साब के पास अप्रूवल के लिए दी जाएगे और जैसे इंका अप्रूवल मिलेगा आपको डिटेल मिल जाएगे अप्रिंसिपल अप्रिंसिपल अप्रूवल देगा कल और पर्सों से पहले हमें उसकी टीटेल्स नहीं मिलेंगी कुछ समझ नहीं आरा क्या करें एक सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब आपक्लिकेशन की जरुरती ना पर बतलब वो देख अपना होला तो अधिए कि अ कि हां तो मिलते यह एं लंज के बाद लंज के बाद जए वैया मेर सब्सक्राइब में बॉल्मम्रा फ्लीज्ञ मान जा रिक्वेस्ट करना ना तुछप भूल उसे और फूल पूल पूल पूरी पूरी की पूरी गैरेंटी की अटे रहय हों तुझे जहायर् दुछाए हाँ, तुछ से बाद में बात करता हूँ क्या हुआ? लंज तक बोल रहा यार लेट सी यार मेरे तो कुछ समझ में नहीं आरा क्या हो रहा है और हमारे साथ ही क्यों हो रहा है दोस्त लोग आपस में लड़ रहे हैं साल एक दूसरा की शकल तक देखने को तयार नहीं इससे अच्छे तो पुराने दिन था यार इससे अच्छे तो पुराने दिन था यार कर दोस्त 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 वार लालालालाला मंखिटणतों तेरे लबो कीकनक से युरिषे की चमक से दिएमे में सबसे अमीर तेरे लिए में फ्री आफ कर्सकुं प्री आफ कर्सकुं प्रिया फ्रस्टुम मेरे कश्ती का तू सहारा है मेरे लेहरों का तू किनारा है मेरे सागर की तू जलपरी सोना भी नगवारा है टाइटैनिक साथ तुझ में डूबा हूँ तेरे लिए मैं फ्री आफ कॉस्टुम Free of costume, free of costume तेरे लिए गाओं ओपरा, तेरे लिए रॉक अन्रोल हूँ मेरी धड़कनों की बीट का, म्यूजिक तुझे कबूल हूँ तेरा पिट बुल, तेरा आतिफ हूँ तेरे लिए मैं Free of costume ना कहना मुझे तू बनके रहना तू बस मेरी ना कहना मुझे तू बनके रहना तू बस मेरी Free of costume Free of costume Free of costume सुप वरी आफ कास्ति हूं अगर मैं नराज होकर चली गई थी तो क्या तो मुझे मिनाने की कोशिश भी नहीं कर सकते थे? और तुमी नहीं है कि नहीं कुछ बोलूँ तो तुम अपनी निक नर्सकाट लोगी आप आप सॉरी, चादू और काभया नहीं मुझे सब बता दिया धिया धियाend आप सारी जैंट्पा, तुम अभी यू थैक्यों थाउस्स आप इस जैंट्पा, शादू पीछाड़ो पीछाड़ो अरे यहां कॉलेज केमपस में चिपकचिपी मत कीजिए हमारे नए परिंस्पिल साथ बड़े कड़क है डेख लिए तो डेंशन हो जाएगी अरे यार आज तो तू भी गले लग जा अरे गले बात में पहले मंगू का अड्रस तो लेलो खिले यह तो जैपूर का एड्रस है हाँ अरे मंगू भी तो जैपूर का एकका होगा और हा पार्टी में भी तो भही से बुलाये था हो सकता है तभी तो उसकी स्टॉरी भी राजिस्थान बेस थी इन फाक्त मंगू को जैपूर में पकड़ते है तो फिर वेट किस चीज़ का कर रहें तुरंट निकलते हैं गाइस मैं भी तुम लोगों के साथ चलूँगे अब यह प्रॉब्लम तुम लोग अकेले फेस नहीं करोगे अल्वा नहीं है और वैसे भी तेरे पापा तुझे दिली से बाहर नहीं निकलने एक दिन का काम है मैं और कावे जाके आते हैं और त एक को छोड़के जारा है और एक को साथ में लेकर है कुद्रे अनिया है तू क्या सोच रहा है कुछ नहीं सोच रहा हूं कुछ चल्ड़ यही लगते है चल फिर चलते है जै एक सिकिंड तू जा मैं यही रुपती हूं मुझे एक अर्जंट कॉल करना है अई शौर हम इतनी दूर तक आएं एक बड़ चेक तो कर ले हां तू तू जा चल ठीक है मैं चेक कर गया तो अपको किसे मिल ला है बेड़ा घर पे कोई है तादी कोई आया है तादी कोई आया है अंजी नमस्ते अंटी नमस्ते अंटी मेरा नाम जय है मैं मंगेश का दोस्त हूं आंटी मंगेश को बुला देंगे एक बार उससे कुछ ज़रूरी बात करनी है बेटा मंगेश तो दिल्ली गया हुआ है वहां कोई कॉलेज की पार्टी थी तब से वापस ही नहीं आया हलो है भाणिवर बडूत कर्ण लाखि तुम लोग हो मुझे मंगुके अट्रेल मिल गैह है अरे मैं मांगुके घर पे हूं या अच्छा कीृति नेंगर में पुर्ति हैं क्यों जैपूर में कंवाने नाम य९ह बता चुरणा ये इनफॉमेंीर बात मंगु से क्या क्यां ब एक चला थे कर बाए ओके अंटे मुझे मुझे रजगता है कि वह दिल्ली में है जैसे पूर पने सका पता लगेका मैं आपको बकन आप में क्या हूआ क्या अरे यार मंगुर मिला नव यहां पर क्या शीरू का थे पना फोन आया था कि वह दिल्ली में हो सकता है तating तू दिली निकल हम दिली निकल रहे हैं जै मैं मैं तेरे साथ नियारी मैं कर तो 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 फिर तो वहां से निकल एरपोर्ट कहां जा रही है मैं तो आके बताती हूं और प्लीज चले हम चल ठीक है हाँ शुबोल अरे का है तो अरे मैं जैपूर एरपोर्ट पे हूँ यार वहां क्या कर रहा है अरे कावय को छोड़ने आया था पता नहीं उसके दिमाग में क्या चल रहा है अब मतलब वहां क्या क्या सीन बन रहा है वहां उसने मुझे कुछ नहीं बताया यार चल तुझे आ वाला है चल तेरे को सिर्फ बताना था भाई चल पाए चल ठीक है तू जाए आर फिर में मिलता हूं ओक्या हां चीरू बोल मंगू मिला क्या मुझे वहां पर मंगू तो नहीं मिला पर वहां कोई स्क्रिप्ट मिली उसकी हां बताना फिर स्क्रिप्ट में क्या है हां यह लिखा है कि उनके बीच फैली टेंशन की वजए से उनमें से एक दोस्त अपनी रक्षा के लिए एक विशेश पूजा का आयोजन करता है और उसी पूजा के समय उससे आपसी रंजिश रखने वाला इसका मतलब गोलू की जान खत्रे में है पापा जी गोलू टॉलेट जाना चाहता है क्या वो जा सकता है जा सकता है लेकिन सिर्फ पश्चिम की हुए रुको पश्चे में धर है तुम रुको इसे चील के सब बेबार देना हाथ आगे लाओ जा सकता है आपिया आर आर काहा करूब अए कर दो कर दो कर दो कि अरे तुम या क्यों भी इस कुझा के बाद हमारा पूलू ठीक हो जाएगा ना कि अंटी को लुका है क्यों क्या हुआ बेटा अंटी एक तो आपका नंबर भी लग रहा है क्या वो को टॉलिट में टॉलिट में टॉलिट बेटा गोलू गोलू अ गोलू गोलू गोल ौ गोलू गोल कोलो कोलो कुर्ज एकार अजो उजर जहारहिे है कोलो अजय यूजब फ्रॉके अजये का लया हुजब लाजका पाढ़ेगा शया हम क्या Gudarsaduk? पॉछे डेला-फिसे गे थे धाश्तWow कोको कोको एंखें, तब वाग में मारेंगे पार ये निए पर जॉट जाओ यार इन्ट कि दार इज्वार के था इन तुने शाज परिए पीछा करते करते यहां तक आगया ये लेकिन यार यार इसका ज्वाब तो इसका बाप इनए अग्या प्निक तुक्छा ज्वाव बदेगा तेंक्यू आशू थेंक्यू जादू अजय गोलु की जान कदर में यहीं तुधा जो इसको बारना जाहरा था यही कौन है तुम्हें आइडिया भी है यह क्या हो रहे है अब उद्धर गोलु को तूड कि मुझे बिल्कुर समझ में निहीं है कि वो हमारे गोलविक को भीूरभ ञाहता था आखिर उसके क्या है हमारे शेलियों से मुझे शवीम यह समझ नहीं आलए के वा अदमी देब है तो यह भी टाधेब कि अच्छो तुझे क्या लगा हां तुमारा चूतिया काटता रहा और में कुछ पता नहीं चलेगा वेंचो जब तेरा फोन आय था ना जैपूर में कि तुझे मंगू का अड्रेस मिल गया तब भी मुझे कोई शॉरिटी नहीं थी कि वहां मंगू या उसकी स्क्रिप्ट मिलने वाली है एक अच्छों में मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या करें तब मुझे यादा है कि मंगू ने पाटी में कहा था कि वो रॉक अड्रोला प्रडक्शन के लिए फिल्म लिख रहा है यह निगला डली और मैंने पकड़ी फ्ल दोक्यूमेंटरी तो मैं गई पुलिस्टेशन कि वहां तो कुछ हो जाए और वहां तो कुछ और ही कहां नी थी है साला यह अल्रेडी दो बार जेल जा चुका है क्या अरेस्ट हो चुका है असॉल्ट चार्जर्स पर साले अपने दो पडोसियों पर जानलेवा हमलाती आया तुने है अरी इसेक मेंटल बिमारी है खॉल्ट एस्पीड एस्पीड हां एंटी सोशल परस्नालिटी डिसॉर्डर बहुत गुस्सा आना गुस्से पे काबो ना कर पाना चोटी सी बात पर किसी के जान तक ले लेना लेकिन यह साला मुझे क्यों मालना चाहता था था सुरूर। मालना चाहता था पर मस्वारा कर शेया ना कोयाता भेस पर असा इस पर बहुत सब को से आने वालों का बजाक उड़ाते थे तुम लोग क्या अब अब तेरे उमर के तो प्रोफेसर होते हैं अब बाप को बोज़के जल्दी अद्मिशन नहीं ले सकता है अब लेगा गेला ले अब गंटा हुआ है हाँ वह मैं जाओं को स्मुवी के लिए चुप चाप जब वहती बोरिंग वट्किन जारी हों इंड़ अब बेश्चिण जारी हुआ अचाइश जार्ग जाओगई मुर्य बाइया भी तो होनी चीए है टिकेट के पैसे देने के लिए मैसे बतुरी से है ऑनकेट फिसे है शुज भाइया हो रही, हाणीरे म्न्न बाइया खिल अच्छीं देमा तो सब्सक्राब कर दिया है ना तुमने सालों मेरा साल खराब कर दिया है ना कि अद्धर सबढ़ सब सब रिखता किस निए जाता थाज़ा थाट प्रिंड को दिन अपक तो कि अधि कुछने करना चाहिश इन सब यह चुम्राइब यह लोग यह प्रेद का। यहहँगों एक तरह क्योंकि अभी शादि नहीं होती निपिए पुछ और क्यों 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 कि वो तो प्ले ही कुट्त बाली जिन्दी की जीरह होते है उप ए मिन इसका मतलब तू चीरु को कुटा भुल रहा है अरे नहीं हाँ अ मैने का बोला वो पहुँभा कर रहा है तोई जैसे हावा में सुपर्मेन वैसे जमिन पे डोगर्मेन जी मैंना कोड्रे में जाहर मिला के पिला तुम सब को लेकिन कुछ नहीं कर सकता था कुछे कुछ मिले ही जादू साले कुटे पेस्बुक क्रेस तेरा याद है तुझे अ béknow कि तुम लोगवर कर जा रहे है própलत तब उसको उसकेड़र को हैर के मैंने तुमार पीछा के मैंने उदर रास्ते में गाड़ी पंचर रहे तुम्हारी वह फिर वाबर भूती बिला तो तुम लोगों वह सब मैंने देखा था अरवे और तुम लोगों की किस्वात अच्छे निख लिख लिख देखा मैंने तुम लोगों बार पांगर रहावी है है तुमंगो की कहनी याद आई मुझे अगर मैंने उस ग्यार में तुम लोगों को शिकार मलाया तो तेरी गल्फ्रेड को भी मैंने वोटो भेजी थी जाला क्या करते तू तेरी तेरी यार हाँ प्रिक अब कराया तेरा मेरे बहुत रखा था तुरे आशू के बच्चे आया तंक कर नहीं चाहिए कुट्टे है बच्गा अर जब तुम लोगों के साथ था यह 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 लूले का हाथ भी मैं नहीं तोड़ाय था एक्सेंग कराया तेरा मैंने यह पीच्छे तल कृ कि एक मैंने क्या करतीती लिए पताँ मुरा करती थी पॉल कवया पॉल कजरए करम तुन क्या करताँ पॉल कशी ऑन्रो तो मजोगे क्या करता थी पॉल कजरए के उल्मा नहीं जाएगे तेरा मतला लोगा कि यह किया था उसरें? क्यूं उमरा वो जात दाठ दिया उस्यां पर क्या उस्के भी से विलत Tetra masks लगो तुम लुगे निसल क कराभ है लिडान दिया उसके हैं यहां में करते हैं, लुच्छे जिल.. तुच्छे, जोड़ो यार, जोड़ो यार.. अब पाती है कि यूशकी तो इसको पाल प्रॉब नदो अक्योब जो पुशक एग चाहिए जो पुशक का ना भी कर भी को अब रखया सबस्टारी। पाटें उसको भाट, यह रहे घटै कि अगटें कि लोटेंग लोटेंगे! कर दो, मुद्टें कॉड़े! विजए तु विजए में पछनार के मुद्टेंग, नीजए मछूँट एलाओ विजए अबच्छ विए, विजए उसका है चलो भगवान का शुक्र है देखा बच गए ना तुम लोग हां महतर्मा बच तो हम गए पर अब आप कैसे पचोगे अगोरी पूजा से या लेचले आपको भी भानगर्ण नहीं मूर्ख तु अब भी नहीं समझी ये सब मेरे पूजा के वज़े से तुम लोग बचे हो तु क्या मतलब है और वैसे देखो एक्टिंग अच्छी कर लेती हैं आप है वोजपुरी फिल्मों में क्यों नहीं ट्रै करती वहां तो मिली जाएगा आपको अच्छा मेरा मजाक उड़ा रहे हो अच्छा नहीं होगा सब का बुरा होगा ओलो मैडम अपना लस्तुन भी अपन मैं बेख लोगी मेरा मुझा को रखाओ मैं सब लोगों की वजह से मैं बेवजा मारा गया एक एक को देख लूँगा मैं यह एक वो नई वाली राणी बहुत कुछ करना भी था मुझको वो करवाने भी वाली थी फुल तैयारी करके बैठा था फुरसत से मैं कुरसी पे साथ में केक भी लाया था सामने वाली बेकरी से पंदरा मिंट की थी देरी बस हो आने ही वाली थी उससे पहले आया लैनलोड गर की एम सील गिरा दी इज लैनलोड फिर मा का सीन कैसे चड़ गिरानी फ्लोर दी मंगल रात की दीवानी इज लैनलोड फिर मा का सीन कैसे चड़ गिरानी फ्लोर दी और चार इंच की हाई हील करवाए यह तेरा पूरा मंगल रात की दीवानी आगे का कुछ सीन है ऐसा टीट बुठा जावे न जो टीट बुठा जावे ना तो रानी उपर आवे न बस बुठे को भागाना है रानी को बोलाना इसके बाद बाकारे क्रम तो बरसो पूराना है फिर दबे पाओ में आ गई सब का पोपत में बना गई मंगल रात की दीवानी फिर दबे पाओ में आ गई सब का पोपत में बना गई वो पड़ा था ने कमरे में मैं उसका लेक जगा दई ठीक एक बजे ही हुआ कुछ ऐसा हुई कुछ ऐसी बात के मैंने काटा था केक पर वो मुझको गई काट वो भी थी प्यासी कुछ दिल से मैं भी अकेला था पूरी कट खनी तो मैं भी कैसे नुवा था जब सुबा के बजगए साड़ तीन तब फिनिश हुआ था मेरा थी मंगल रात की दीवानी मैं पूरी रात लगा गई तुझको जनित दिखला गई समर वेकेशन चल रहा है उपर से लाइट गई सूचा नहीं था लेकिन हो गया तो ये भी सई गर्मी में माथे से टपके पसीना जो गर्मी लगे तो ठेक शार बई वो मंगल रात दीवानी जी मैं उससे मिलने वाली दीवा लेंड लोड तेरा लोड तेरा लोड तेरा लेंड लोड तेरा आगया वो बत्ती घुल करवा गया हुआ हुम हुआ हुआ